आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूटीआई के बारे में। हम जानेंगे इसके साइन एंड symptoms, यानी कि आप इसे कैसे पहचान सकते हैं। तो पहले हम समझ लेते हैं कि यूटीआई होता क्या है। तो देखिए, आप जानते होंगे जो हमारी किडनीज होती हैं या फिर हमारे गुर्दे होते हैं, उसमें पेशाब का फॉर्मेशन होता है, यानी कि यहाँ पर यूरिन का फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ से ये बनने के बाद हमारे यूरेटर में आता है, जिसे कि हम पेशाब की नली भी कहते हैं। देन ये हमारे यहाँ पे एक थैली होती है जिसे हम कहते हैं यूरिनरी ब्लेडर। तो यहाँ पे पेशाब इकट्ठा होता है, तो इसमें आता है। तो यदि हमारे यूरेटर या फिर हमारे ब्लेडर में कोई infection हो जाता है तो उसे हम यूटीआई कहते हैं। और देखिए, ज़्यादातर इसमें बैक्टीरिया का infection होता है या फिर बैक्टीरिया इसमें infection कोज करते हैं, इसलिए यूटीआई को bacterial infection of the urinary tract भी कहते हैं। और जनरली इसमें हमारे ब्लेडर यानी कि यूरिनरी ब्लेडर और हमारा यूरेटर ही इन्वॉल्व होता है या फिर इसमें ही infection होता है। और देखिए, कई बार ऐसा होता है कि हमें infection हो जाता है लेकिन हमें पता ही नहीं चलता है कि हमें infection हो गया है, यानी कि हमें कोई साइन या सिम्टम शो नहीं होता है। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि some organism may colonize urinary tract but cause no symptom, यानी कि कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म है जो कि यूरिनरी ट्रैक्ट में कोलोनाइज या कॉलोनी बना लेते हैं लेकिन उसमें कोई भी सिम्टम शो नहीं होता है। तो इस तरह के infection को हम या फिर इस तरह के बैक्टीरिया को हम एसिम्टोमेटिक बैक्टीरियूरिया कहते हैं। और देखिए, यदि ये infection बढ़ जाता है तो हमारे किडनी में भी पहुंच जाता है, यानी कि यहाँ से हमारी किडनी में पहुंच जाता है, तो उसे हम कहते हैं पाइलोनेफ्राइटिस। तो अब हम इसके साइन एंड symptoms भी देख लेते हैं, यानी कि आपको कौन-कौन से साइन एंड symptoms देखने को मिलते हैं। और उससे पहले हम इसकी एपिडेमियोलॉजी भी देख लेते हैं। देखिए, यानी कि जो यूटीआई होता है उसके चांसेस किस में ज़्यादा रहते हैं। तो देखिए, इसके चांसेस फीमेल्स में ज़्यादा रहते हैं। तो यहाँ पर दिया है फोर इस टू वन, यानी कि यदि फोर फीमेल्स में इसका infection होगा तो वन मेल में infection होगा, यानी कि फीमेल्स में infection होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। और ये देखा जाता है कि अपने पूरे जीवन काल में फोर्टी से सिक्सटी परसेंट वुमेन्स में यूटीआई होता ही होता है। तो अब हम यूटीआई के साइन एंड symptoms भी देख लेते हैं। तो इसका पहला सिम्टम है डायसूरिया। इसका मीन्स होता है पेन ड्यूरिंग यूरिनेटिंग, यानी कि पेशाब करते समय दर्द होना या फिर जलन होना। तो ये इसका एक बहुत ही कॉमन सिम्टम है। यहाँ पे दिया है pain described as burning sensation while urinating. Then irritation of bladder and lower segment of urinary tract cause by infective organism. तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो हमारा लोअर सेगमेंट होता है या फिर हमारा ब्लेडर होता है उसमें infection हो जाता है बैक्टीरिया के कारण, जिसके कारण हमें पेशाब करते समय या यूरिन पास करते समय पेन हो सकता है। तो ये इसका पहला बड़ा सिम्टम है। और इसका दूसरा सिम्टम है अर्जेंसी। इसका मतलब होता है feeling like needing to urinate more quickly, यानी कि जो इसका पेशेंट होता है जिसमें यूटीआई हो जाता है तो उसे बार-बार पेशाब जाना पड़ता है और उसका पेशाब बहुत जल्दी आ जाता है, यानी कि उसका कंट्रोल नहीं होता है ड्यू टू ब्लेडर इरिटेशन, क्योंकि हमारे ब्लेडर में इरिटेशन हो जाता है जिसके कारण वो अपने पेशाब को रोक नहीं पाता है। तो ये इसका दूसरा सिम्टम है।
Then अगला सिम्टम है यहाँ पे फ्रीक्वेंसी, यानी कि पेशेंट की फ्रीक्वेंसी भी बढ़ जाती है, उसे बार बार यूरिन पास करने के लिए जाना पड़ता है। तो ऐसा क्यों होता है? तो ऐसा भी ब्लेडर में इरिटेशन के कारण होता है। और कई बार ऐसा होता है कि पेशेंट का ब्लेडर खाली हो जाता है, लेकिन उसके बावजूद भी उसे ऐसा लगता है कि उसे अभी यूरिन पास होगा, तो इसलिए वो बार बार जाता रहता है। इसके बाद यहाँ पे इसका अगला साइन फोल स्मेलिंग यूरिन, यानी कि जो पेशेंट होता है उसके यूरिन से काफ़ी बदबू भी आने लगती है। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उसमें बैक्टीरिया का infection हो जाता है। तो इसे हम कहते हैं पायूरिया या फिर बैक्टीरियूरिया, जिसके कारण उसमें बदबू भी आने लगती है। एंड अगला साइन है सुप्रा प्यूबिक पेन। तो ये क्या होता है, जो हमारी नाभि होती है कभी-कभी उसके नीचे दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमारा जो ब्लेडर होता है उसमें इरिटेशन हो जाता है या फिर उसमें infection हो जाता है, जिसे हम कहते हैं सिस्टाइटिस। तो कभी-कभी पेशेंट में उसकी नाभि के नीचे दर्द भी देखने को मिल सकता है। कभी-कभी यूटीआई के कारण पेशेंट के यूरिन में ब्लड भी आ जाता है, जिसे हम कहते हैं हिमेचूरिया। तो ये भी इसका एक साइन एंड सिम्टम है। यहाँ पे हम कुछ और साइन एंड symptoms भी देख लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे है यूरिनरी हेजिटेशन, यानी कि जब पेशेंट यूरिन को पास करता है तो उसका जो फ्लो होता है वो कभी-कभी मेंटेन नहीं हो पाता है, तो इसे हम कहते हैं यूरिनरी हेजिटेशन। यूटीआई में कभी-कभी पोस्ट वॉइड ड्रिबलिंग भी देखी जा सकती है, यानी कि जब पेशेंट यूरिन पास कर लेता है तो उसके बावजूद भी कभी-कभी ड्रॉप्स के रूप में उसका यूरिन गिरता रहता है, तो ये भी यूटीआई का एक कारण हो सकता है। अब हम जान लेते हैं कि जब infection किडनी में पहुंच जाता है तो हमें क्या-क्या साइन और सिम्टम देखने को मिलते हैं। देखिए, जब infection किडनी में पहुंच जाता है तो उसे हम कहते हैं पाइलोनेफ्राइटिस। तो इसमें क्या-क्या साइन देखने को मिलते हैं? तो पहला साइन है इसमें फ्लैंक पेन, यानी कि हमारे कमर के पिछले हिस्से में इस जगह पेन होता है। Pain on back toward one side at the bottom of rib cage, तो ये इसका पहला साइन है। दूसरा साइन है इसका फीवर एंड चिल्स। तो कभी-कभी फ्लैंक पेन के साथ में बुखार और ठंड लगना भी आपको देखने को मिल सकता है, तो ये भी इसके कॉमन सिम्टम है। तो आप इन symptoms द्वारा पहचान सकते हैं कि किसी को यूटीआई तो नहीं हुआ है। तो यदि आपको ये सिम्टम देखने को मिलते हैं तो आपको उसका ट्रीटमेंट कराना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में इतना ही था। यदि आपको कोई डाउट रहता है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you very much.